भारतीय जनता पार्टी की यूपी में दूसरी बार जीत के बाद शपथ ग्रहण कार्यक्रम की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। 25 मार्च 2022 को शाम 4 बजे Atal Bihari Vajpayee international cricket stadium में योगी सरकार 2.0 का शपथ ग्रहण कार्यक्रम आयोजित किया जाना है। कार्यक्रम में 12 राज्यों के मुख्यमंत्री और 5 उप मुख्यमंत्री शामिल होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, बीजेपी प्रदेश माफ कीजिएगा बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और कई बीजेपी राज्यों के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। योग गुरु बाबा रामदेव, सभी प्रमुख मठों और मंदिरों के महंत भी इस समारोह में मौजूद रहेंगे। कार्यक्रम में नामचीन उद्योगपतियों को भी आमंत्रित किया गया है। तो उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दूसरे शपथ ग्रहण समारोह का साक्षी उत्तर प्रदेश बनेगा, जहां राजधानी के अटल बिहारी वाजपेयी Ekana स्टेडियम में 50,000 से ज्यादा और 200 से ज्यादा वीवीआईपी लोग एक ही स्थान पर इस शपथ ग्रहण समारोह के साक्षी बनेंगे। स्टेडियम और आसपास के क्षेत्र को सजाया जा रहा है। 25 मार्च को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की शपथ ग्रहण समारोह के लिए तैयारियां आखिरी चरम पर है।
राजधानी लखनऊ के लिए 25 मार्च का दिन अहम होता जा रहा है, जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ Ekana Stadium के अंदर शपथ लेंगे। इस पूरे स्टेडियम को अंदर से दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है और इसकी सुंदरता और जो भव्यता है उसको दर्शाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर 50,000 से ज्यादा लोग मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शपथ ग्रहण समारोह के साक्षी बनेंगे। और आप देख सकते हैं इस चारों स्टेडियम के आसपास जो है तैयारियां जोरों पर है, जहां पर पेड़ पौधे लगाए जा रहे हैं, जहां पे जो, अ, गमले लगाए जा रहे हैं ताकि सड़कें भी सुंदर दिखें और मौसमी फूलों के जो गमले हैं वो यहाँ पर लगाए गए हैं। और आप देख सकते हैं किस तरीके से बैरिकेटिंग की गई है ताकि सुरक्षा के भी इंतजाम हो। और इस पूरे कार्यक्रम के अंदर लगभग मुख्यमंत्री, अ, के साथ साथ अगर बात की जाए कई राज्यों के उप मुख्यमंत्री भी यहाँ मौजूद रहेंगे। और सबसे बड़ी बात है, राजधानी के लिए सबसे बड़ा दिन 25 मार्च है, जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री शिरकत करेंगे और इसके साथ साथ गृह मंत्री रहेंगे, रक्षा मंत्री रहेंगे और 2500 से ज्यादा बाहर से जो विदेश से जो लोग हैं वो यहाँ पर प्रवासी भारतीय आएंगे और यहाँ पर इस कार्यक्रम में शरीक होंगे। 200 से ज्यादा लोग जो हैं वीवीआईपी लोगों की व्यवस्था की गई है। और इतना ही नहीं, उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश के आने वाले विकास के लिए ही यहाँ से दूसरी बार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शपथ लेंगे। और इस शपथ ग्रहण समारोह के अंदर सिर्फ राजधानी के लोग ही नहीं, सिर्फ मेहमान ही नहीं, पूरा प्रदेश इस शपथ ग्रहण समारोह का साक्षी बनेगा। हर जिले के अंदर स्क्रीन लगाई जाएगी ताकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की शपथ ग्रहण समारोह को लोग देख सकें, उनकी बातों को सुन सकें, प्रधानमंत्री की बातों को सुन सकें। और इसकी तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। और आप ये नज़ारा जो देख रहे हैं उत्तर प्रदेश की इस राजधानी का, जहां पर जो लोग हैं वो जुटे हुए हैं काम करने में, ताकि जल्द से जल्द इस काम को फाइनल करके 25 तारीख की जो दिन मुकर्रर किया गया है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की शपथ ग्रहण समारोह का, उसको यहाँ पर सजाया जा सके, संवारा जा सके। और आप देख सकते हैं इस भव्य स्टेडियम को भी कहीं ना कहीं सजाने और संवारने की कवायद तेज हो गई है। और इस स्टेडियम के साथ साथ पहली बार ऐसा होगा जब Ekana Stadium किसी मुख्यमंत्री की शपथ का जो है भागीदार बनेगा। पहली बार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ Ekana Stadium में शपथ लेने जा रहे हैं। कैमरा शैलेश पांडे के साथ रामनुज भट्ट, Jantantra tv, Lucknow.
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।